हेलो और नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पर। पेश है रिव्यू manjummel boys. यह एक मलयालम भाषा की फिल्म है जो फरवरी 2024 में रिलीज हुई थी सिर्फ दक्षिण भारत में सिनेमा में। अब यह हिंदी भाषा में डब करके disney hotstar पर रिलीज किया गया है। फिल्म की कहानी सत्य घटना पर आधारित है। अगर आप इस फिल्म को देखने का प्लान बना रहे हैं तो पहले लीजिए कैसी है फिल्म। मुख्य कलाकार है शौबिन शाहिर, श्रीनाथ भासी, बालू वर्गीस, गणपति एस पोडुवाल, लाल जूनियर, दीपक परम्बोल, अभिराम राधाकृष्णन, अरुण कुरियन और अन्य। निर्देशक है चिदम्बरम। यह एक सर्वाइवल, ड्रामा, सस्पेंस, मसाला, मनोरंजन फिल्म है। दोस्तों, यहाँ हम देना चाहते हैं एक स्पॉइलर अलर्ट। अब इसके आगे हम डिस्कस करेंगे इस फिल्म का कहानी, उसके character, plot angle, main events, twists, turns, story development, places आदि की बातें करेंगे। दोस्तों, चैनल और वीडियो पर कॉपीराइट क्लेम नहीं आए इसलिए हम फिल्म में सीन या फुटेज ज्यादा नहीं दिखा सकते। तो चलिए शुरू करते हैं। ये फिल्म मलयालम इंडस्ट्री में पूरी तरीके से जबरदस्त हिट हुई है, ब्लॉकबस्टर है। कई बड़े कलाकारों और फिल्म इंडस्ट्री वालों ने इसकी तारीफ किया है। तो सुनने में आया है कि बॉलीवुड से करण जौहर इसका हिंदी रीमेक भी बनाने का प्लान कर रहे हैं। साफ समझ में आता है कि फिल्म के फेवर में पेड रिव्यूज शायद आए हैं और हाइप क्रिएट किया गया है, वरना कहानी तो बहुत ही साधारण है, कुछ भी एक्साइटिंग हमें नजर नहीं आया, ना ही कुछ इंस्पिरेशनल सा समझ में आया। कहानी की बात करें तो फिल्म की कहानी साल 2006 में कोडाइकनाल में हुई सत्य घटना पर आधारित है। फिल्म की कहानी मिडिल और लोअर मिडिल क्लास फैमिली के ग्यारह युवाओं के बारे में है जो बचपन से ही दोस्त रहे हैं। ये सभी दोस्त साथ में मौज, मस्ती, छुट्टी, ट्रैवल करने का प्लान बनाते हैं। वह सब गोवा जाने का प्लान बनाते हैं लेकिन कोडाइकनाल पर ही रुक जाते हैं। अपनी यात्रा के दौरान वो गुना नाम की गुफाओं का दौरा करते हैं और ये युवा इन गुफाओं के खतरों के नज़रअंदाज करते हैं और समस्या, तकलीफ में फंस जाते हैं। इस गुफा को शैतान की रसोई कहा जाता है। उनमें से एक दोस्त गुना की गुफाओं में गिर जाता है। पुलिस अधिकारी और स्थानीय लोग उन्हें समझाते हैं कि आज तक उस गुफा से कोई वापस नहीं आया है, लेकिन लड़कों का ग्रुप अपने दोस्त को अकेले नहीं छोड़ने का फैसला करता है। अब कैसे यह manjummel boys अपने दोस्त को बचाते हैं, किसे रेस्क्यू किया जाता है, यही इस फिल्म का मूल मूल सारांश है। दोस्तों, यहाँ एक रिक्वेस्ट, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, यह साउथ का कंटेंट है तो उसी अकॉर्डिंग आपको इसकी हिंदी डब सुनने को मिलेगी। देखा जाए तो फिल्म की कहानी इंसानों की गलती करने पर पर्दा डालकर उल्टा उन्हें इनाम देने की है। पहले गलती करो और माफी मांगने की जगह सिस्टम और लोगों पर आरोप लगाओ। यह कैसी फिल्म है? फिल्म के शुरू में ही बताया गया है कि इन गुफाओं में जाने के लिए प्रतिबंध है, फिर भी यह लड़के उन प्रतिबंध को न मानते हुए आगे गए तो सवाल बनता है क्यों गए, क्या यह गलत नहीं था? इस बात को बड़ी ही आसान तरीके से नजरअंदाज कर दिया गया है। इस कारण फिल्म में कोई इमोशनल कनेक्ट जैसा नहीं बन पाता। फिल्म हमें यह सीख जरूर देती है कि अगर कोई चेतावनी दिया जाता है तो उसे सीरियस होकर मानना चाहिए, नहीं तो समस्या और तकलीफ होगी। इस फिल्म में भी इन लड़कों ने चेतावनी के नज़रअंदाज किया और तकलीफ में पड़ गए।
इस विषय को फिल्म की कहानी में ज्यादा तवज्जो नहीं दिया गया। निर्देशन की बात करें तो फिल्म का निर्देशन साधारण दर्जे का है। सस्पेंस सर्वाइवल थ्रिलर कहानी है, परंतु इसमें बहुत सारा ड्रामा दिखाया गया है जो सच्ची घटनाओं से अलग नजर आता है। कहानी तेज गति से आगे चलती है और ट्विस्ट एंड टर्न आते हैं, आपका ध्यान बना रहता है। हमारे एक्सपीरियंस की बात करें तो इस प्रकार की सर्वाइवल थीम वाली फिल्में पहले भी आ चुकी हैं और यह फिल्म हमें तो साधारण ही नजर आई। ऐसा कुछ खास नहीं था जो बहुत इंटरेस्टिंग हो या बहुत एक्साइटिंग हो। यहाँ जो इमोशनल कनेक्ट है वह यह है कि पुलिस और गाँव वाले इन लड़कों को डिस्करेज करते हैं कि इन गुफाओं से अब तक कोई जिंदा बाहर नहीं निकला है, परंतु यह ग्यारह दोस्त अपने एक दोस्त को बचाने की ठान लेते हैं और खुद से ही प्रयास करते हुए पहले बचाने रेस्क्यू की कोशिश करते हैं, बाद में पुलिस वाले और गांव वाले उनकी मदद कर देते हैं। ओवरऑल फिल्म की सिनेमेटोग्राफी और स्क्रीन प्ले भी साधारण है। गांव के परिवेश, जंगल के परिवेश, बरसाती रात, बिजली और अंधेरे वाले सीन बहुत भारी पड़े हैं जो कि साधारण है। थोड़ा बहुत सस्पेंस बना रहता है। कहानी बहुत प्रिडिक्टेबल है, आपको अंदाजा हो जाता है कि अब अगले सीन में क्या होने वाला है। कहानी और पटकथा भी बहुत साधारण सी नजर आती है, उल्टा कहानी खींची खींची सी भी लगती है। फिल्म में कम से कम पंद्रह से बीस मिनट कम किए जा सकते हैं। जब पुलिस वालों के और गाँव वालों के सीन है, वे डायलॉग पूरी तरीके से आर्टिफिशियल लगते हैं। टिपिकल साउथ इंडियन मसाला है कि विचित्र डायलॉग बोलकर लोगों से जुड़ने की कोशिश, जो बहुत बोर करता है। यह फिल्म बिना दिमाग लगाए ही देखने लायक है। ज्यादा सोच विचार करेंगे तो इस फिल्म में बहुत से प्लॉट हॉल्स गड़बड़ नजर आ जाएगी। आप यह फिल्म एक बार देख सकते हो disney hotstar पर, नहीं भी देखोगे तो कुछ मिस नहीं करोगे। जैसा कि हमने पहले ही बोला है, साफ समझ में आता है कि फिल्म के फेवर में पेड रिव्यूज शायद आए हैं और हाइप क्रिएट किया गया है, वरना कहानी तो बहुत ही साधारण है। कुछ भी एक्साइटिंग हमें नजर नहीं आया, ना ही कुछ इंस्पिरेशनल सा समझ में आया। हमारा यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं। आपने यह फिल्म सीरीज को देखा हो तो आपको कैसे लगा, आपके ओपिनियन नीचे कमेंट में लिखें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, धन्यवाद।
हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे अन्य वीडियो भी देखें। चैनल से जुड़ने के लिए धन्यवाद।
दोस्तों, एक जरूरी मैसेज संदेश, सिगरेट और शराब के नशे से दूर रहे। अपने परिवार और दोस्तों को भी सिगरेट शराब के नशे से दूर करें और भारत को नशा मुक्त बनाएं। जय हिंद।